मोगैम्बो खुश हुआ।
बॉलीवुड के सबसे बड़े खलनायक, बुलंद हस्ती, बेबाक अंदाज और दमदार आवाज के मालिक अमरीश पुरी ने फिल्मी दुनिया में विलन के रूप को एक अलग पहचान दी। या फिर यूँ कह लें, जिन फिल्मों में अमरीश पुरी ने कदम रखा, वहाँ से विलन का एक नया रूप लोगों के सामने आया। 40 साल की उम्र में अमरीश पुरी ने फिल्मी दुनिया में कदम रखा। जीवन के मध्यकाल में फिल्म करियर शुरू करने के बावजूद उन्होंने 300 से ज्यादा फिल्में की। 22 जून 1932 को जन्मे अमरीश पुरी को ना कभी किसी भूमिका के लिए कोई राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार मिला, ना ही पद्म भूषण या विभूषण, और ना ही उनको कभी किसी ने मरणोपरांत दादा साहेब फाल्के जैसे पुरस्कार से अभी तक नवाजा। लेकिन बावजूद इस उदासीनता के वे हिंदी सिनेमा के सर्वश्रेष्ठ खलनायक हैं और तब तक रहेंगे जब तक खलनायकी जीवित रहेगी। अमरीश पुरी दिल्ली और शिमला से शिक्षा दीक्षा हासिल कर उन्नीस सौ तिरपन में मुंबई पहुँचे थे। इन मुगालतों के साथ कि जाते ही उन्हें फिल्मों में बड़े बड़े रोल मिलेंगे। बड़े भाई मदनपुरी के यहाँ उन्होंने डेरा जमाया और उन्हीं ने उनका पहला पोर्टफोलियो बनवाया। लेकिन स्क्रीन टेस्ट में वे रिजेक्ट होते गए और उनके रंग रूप के कारण किसी ने उन्हें अच्छी भूमिकाएँ ऑफर नहीं की। जो की गई वो अमरीश ने नहीं की। भाई पर बोझ बनने की शर्मिंदगी दूर करने के लिए उन्होंने छोटी मोटी नौकरियाँ करना शुरू कर दिया और कमीशन एजेंट बनकर कभी माचिस का नया ब्रांड बेचा तो किसी सरकारी दफ्तर में लिपिक की साधारण नौकरी महीने भर करने के बाद छोड़ दी। 12 जनवरी 2005 में अमरीश पुरी ब्लड कैंसर से ग्रसित होने की वजह से दुनिया को अलविदा कह गए, मगर उनके किरदार अभी भी सभी के दिलों में बसे हुए हैं। भोपाल से EMSTV के लिए आकाश सोनी की रिपोर्ट।